आप सभी छात्रों का आपके अपने YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो प्रिय छात्रों, कल आपका कक्षा ग्यारहवीं बायोलॉजी का पेपर था और आशा करते हैं आपका पेपर बहुत अच्छा गया होगा और आपने पेपर के पूरे प्रश्नों के उत्तर सही से लिख दिए होंगे। तो हम आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आपने जैसे भी उत्तर लिखे थे, अगर इस वीडियो जैसे आपने उत्तर लिखे हैं, मिलते जुलते उत्तर लिखे हैं, तो पूरे पूरे अंक आपको मिलने वाले हैं, बहुत अच्छे अंक आपको मिलने वाले हैं। तो देखो, प्रश्न क्रमांक पाँच का जो उत्तर है, आपसे क्या पूछा था, लाल शैवाल एवं भूरे शैवाल में कोई दो अंतर लिखिए, तो आपको दो अंतर लिखने थे। आशा करते हैं आपने ऐसे अंतर लिखे हैं। प्रश्न क्रमांक छः में आपसे पूछा था कार्बोहाइड्रेट के गुण लिखिए, तो इस तरह आपको कार्बोहाइड्रेट के गुण लिखने थे। आशा करते हैं आपने ऐसे ही उत्तर लिखे हैं, आपको पूरे में से पूरे अंक मिलने वाले हैं। प्रश्न क्रमांक सात में देखते हैं तो आपसे पूछा था ऑक्सिन हार्मोन के कार्य लिखिए, आपसे पूछे थे, दो अंक का था इसलिए आपने दो यहाँ पर कार्य लिखने थे। आशा करते हैं ऐसा ही आपने उत्तर लिखा हुआ है। और प्रश्न क्रमांक हम आठ में देखते हैं तो आठ में आपसे पूछा था ब्रायोफाइटा के तीन मुख्य लक्षण लिखिए, ठीक है, तो आपको ब्रायोफाइटा के तीन लक्षण लिखने थे। आशा करते हैं आपने ऐसे ही उत्तर लिखे हैं। अब प्रश्न क्रमांक नौ में आपसे पूछा था आरएनए और डीएनए में अंतर, तो इस तरह आरएनए डीएनए में अंतर आपको लिखना था। प्रश्न क्रमांक दस में देखते हैं तो ऑक्सी श्वसन व अनाक्सी श्वसन में अंतर पूछा था, तो आपको ऑक्सी श्वसन और अनाक्सी श्वसन में ऐसा अंतर लिखना था। अगर आपने इसी जैसे या मिलते जुलते उत्तर लिखे हैं तो आपको पूरे में से पूरे अंक जरूर मिलेंगे। प्रश्न क्रमांक ग्यारह में आपसे पूछा था कॉर्डेटा और नॉन कॉर्डेटा में अंतर, तो आशा करते हैं आपने इसी जैसा उत्तर लिखा होगा जिससे आपको पूरे में से पूरे अंक मिल जाएंगे। और प्रश्न क्रमांक बारह में आपसे पूछा गया था पुष्प की अनुदैर्ध्य काटिका नामक चित्र, तो ऐसा चित्र आपको बनाना था आपकी पुस्तक में या आपके पास जो भी नोट्स हैं उससे देख करके आपको चित्र बनाना था। और प्रश्न क्रमांक तेरह में आपसे पूछा था सूत्री व अर्धसूत्री विभाजन में अंतर, तो ये सूत्री विभाजन है, ये अर्धसूत्री विभाजन है दाहिने तरफ, इस तरह आपको लिखना था। अगर आपने इसी जैसे या मिलते जुलते उत्तर लिखे हैं तो पूरे में से पूरे अंक आपको जरूर मिलेंगे।
प्रश्न क्रमांक चौदह में आपसे पूछा था ग्लाइकोलाइसिस और क्रेब चक्र में अंतर, तो ये अंतर आपको लिखना था। अगर आपने ऐसे उत्तर लिखे हैं तो पूरे में से पूरे अंक आपको मिलेंगे, आपके बिल्कुल भी अंक नहीं कटेंगे। प्रश्न क्रमांक पंद्रह में आपसे पूछा था न्यूरॉन का नामांकित चित्र, तो ये न्यूरॉन का नामांकित चित्र है, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रत्येक परीक्षा में यह आता रहता है। ये न्यूरॉन के कार्य हैं। और प्रश्न क्रमांक सोलह में आपसे पूछा था केंचुए की आहार नाल का नामांकित चित्र, तो इस तरह आपको केंचुए की आहार नाल का नामांकित चित्र बनाना था। आशा करते हैं आपने ऐसा चित्र बना दिया है। प्रश्न क्रमांक सत्रह में आपसे पूछा था प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले कारक लिखिए, तो यह प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले कारक हैं। अब है प्रश्न क्रमांक अठारह, तो अठारह में आपसे पूछा था वृक्काणु मतलब नेफ्रॉन का नामांकित चित्र, तो प्रत्येक पुस्तक में यह चित्र होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आशा करते हैं आपने चित्र भी अच्छे से बना दिया है। अगर आपने इसी जैसे उत्तर लिखे हैं।